Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। Karnataka स्टेट ने Mop up round के लिए शेड्यूल जारी कर दिया है। कर्नाटका में एजुकेशन अच्छा होने व प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की फीस बाकी स्टेट से कम होने के कारण अदर स्टेट के स्टूडेंट इसमें एडमिशन लेने को फर्स्ट प्रायोरिटी देते हैं। यहाँ का पूरा पैकेज सालाना साढ़े ग्यारह से बारह लाख ईयरली पड़ेगा, जिसमें हॉस्टल, मैस सब कुछ शामिल है। इतने फीस होने के बावजूद भी यहाँ के प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा हाई रहती है और सेंट जॉन मेडिकल कॉलेज की कट ऑफ तो गवर्नमेंट कट ऑफ से भी लगभग 15 मार्क्स ज़्यादा रहती है। अभी सेकंड राउंड का मॉक अलॉटमेंट आया है, उसमें कट ऑफ देखें तो जो सेंट जॉन मेडिकल कॉलेज है उसमें जिस कैंडिडेट की 10,800 ऑल इंडिया रैंक थी, जिसके 623 मार्क्स थे, उसको ये कॉलेज मिला है। बात करें हम रमैया की, तो रमैया मेडिकल कॉलेज जिस कैंडिडेट के 18,618 ऑल इंडिया रैंक थी, मार्क्स थे उसके 603, तो उसको रमैया मिला है इसमें। अभी जो 10 लाख की कॉलेजें हैं उनमें सबसे कम कट ऑफ रही है नवोदय मेडिकल कॉलेज रायपुर की, जिसमें रैंक 27,435 रैंक जिस कैंडिडेट को थी उसको नवोदय मेडिकल कॉलेज रायचूर का मिला है, जिसके 585 मार्क्स थे। इसमें चार कॉलेज हाई फीस की हैं, उनमें सबसे कम कट ऑफ डॉक्टर चंद्रमा दयानंद सागर की रही है, जिसकी रैंक एक लाख बासठ हज़ार छः सौ सत्तर थी, चार सौ बीस मार्क्स थे, उस कैंडिडेट को ये हाई फीस वाली कॉलेज मिली है। अब हम एक बार इसका शेड्यूल देखें Mop up round के लिए, तो फ्रेश रजिस्ट्रेशन होंगे इसमें ट्वेल्व दिसंबर 2020 से फोर्टीन दिसंबर 2020 तक। जिन कैंडिडेट ने फर्स्ट में फर्स्ट राउंड के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है वो मॉपअप में फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और रजिस्ट्रेशन फीस पेमेंट कर सकते हैं इसमें। इसके बाद में जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है वो 13 से 15 दिसंबर 2020 तक करना है। इसके बाद एंट्री पास जिन्होंने ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन कर रखा है राउंड वन में, वो 14 से 16 दिसंबर तक एंट्री पास डाउनलोड कर लें, और जो न्यू रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं वो 17 दिसंबर 2020 तक एंट्री पास डाउनलोड कर लें। इसके बाद में ऑफलाइन जो काउंसलिंग होनी है वो 18 दिसंबर से 23 दिसंबर तक होनी है। अभी रैंक वाइज शेड्यूल इसमें आ जाएगा, वेबसाइट पर नोटिफाई कर दिया जाएगा। इसके बाद में जो ज्वाइनिंग की लास्ट डेट होगी मेडिकल कॉलेज में वो 25 दिसंबर 2020 शाम साढ़े पाँच बजे तक होगी। इसके बाद में जो मेडिकल कॉलेज को टेन टाइम लिस्ट भेजी जाएगी स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए, वो लिस्ट 26 दिसंबर 2020 आफ्टर दो, यानी कि टू ओ क्लॉक के बाद भेज दी जाएगी, दोपहर दो बजे के बाद में ये भेजी जाएगी। ज्वाइनिंग की लास्ट डेट थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2020 शाम साढ़े पाँच बजे तक रहेगी। अब आपको जो डॉक्यूमेंट्स वहाँ लेके जाना है वो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स तो सारे लेकर जाना ही है। ये ऑफलाइन काउंसलिंग के ई ए ऑफिस मल्लेश्वरम में होगी, वहाँ पर आपको डीडी लेके जानी है, वो नौ लाख चौरानवे हज़ार चार सौ छः रुपये की डीडी बनवा कर लेकर जानी है। इसके बाद में वेरिफिकेशन स्लिप लेके जानी है और एंट्री पास जो आप डाउनलोड करेंगे, वेरिफिकेशन स्लिप भी डाउनलोड होगी जब आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देंगे तो। तो इस प्रकार के डॉक्यूमेंट्स आपको वहां लेकर जाने हैं। कर्नाटका में Mop up round में पिछले साल प्राइवेट कोटा के लिए 251 सीट्स वैकेंट रही थी, लेकिन इस साल काफ़ी कम सीटें वैकेंट रहने की संभावना है Mop up round में। हालांकि Mop up round के बाद ओपन कोटा की सीटें तो अवेलेबल नहीं रहती हैं स्ट्रे वैकेंसी राउंड में, मगर जो अदर कोटा और एनआरआई कोटा की सीट हैं वो काफ़ी वैकेंट रहती हैं। एनआरआई की सीटें अदर कोटा में कन्वर्ट कर दी जाती हैं, मगर इनका बजट काफ़ी ज़्यादा रहता है। आप ये वेबसाइट पर इसकी फ़ीस देख रहे हैं, अदर कोटा और एनआरआई की सेम फीस है, लेकिन ये फीस काफ़ी ज़्यादा है। ये बजट सवा करोड़ तक पहुंच जाता है। Mop up round के बाद में जो स्ट्रे वैकेंसी राउंड होता है उसमें अगर आप इन अदर कोटा की सीट्स पर एडमिशन लेते हैं तो सवा करोड़ का बजट बैठता है, वो भी इस पेमेंट को नेगोशिएट करने के बाद में। ये फीस कॉलेज द्वारा नेगोशिएट की जाती है अदर कोटा के लिए, तो आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं स्ट्रे वैकेंसी राउंड में कॉलेज में जाकर के। कॉलेज में यह देख लें आप कि आपको कौन से कॉलेज में एडमिशन लेना है, उसी कॉलेज में प्रेजेंट होकर वहाँ फीस का एक बार बात कर लें कॉलेज से, कितनी फीस बैठ रही है उसके हिसाब से आपने एडमिशन लेना है अदर कोटा में। इसके बाद में मैं आपको कट ऑफ बताऊं तो जो Mop up round की सेकंड राउंड की कट ऑफ है वो तो ऑलरेडी डिसाइड हो ही गई है। जो मॉक अलॉटमेंट आ गया है उसमें 585 कट ऑफ रही है, तो वही कट ऑफ रहने की संभावना है, वही कट ऑफ रहेगी 585। बात करें हम Mop up round के कट ऑफ की तो ये 575 कट ऑफ रह सकती है Mop up round तक। लेकिन जिन कैंडिडेट के 570 या 565 मार्क्स हैं उन कैंडिडेट को भी चांस लेना चाहिए और Mop up round में बेंगलोर जाना चाहिए इन कैंडिडेट को, जहां इनको कहीं सीट नहीं मिल रही है तो ये कैंडिडेट भी चांस ले सकते हैं, हो सकता है उनको भी सीट मिल जाए।
एक बार मॉपअप में जाने से पहले आप पूरा तीन चार दिन का प्लान वहाँ के लिए रुकने का करके जाएं। हो सकता है स्ट्रे वैकेंसी राउंड तक आपको वहाँ रुकना पड़ जाए। स्ट्रे वैकेंसी राउंड में भी आपको सीट मिल जाए अगर कोई ओपन कोटा की सीट रहती है वैकेंट तो। तो ये जानकारी थी Karnataka state के बारे में। बाकी स्टेट्स की अपडेट मैं आपको समय समय पर देता रहता हूँ। जैसे ही किसी स्टेट की अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूँ विदा। जय हिंद।